नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Easy naukri चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे आंग्ल-मैसूर युद्ध की। अंग्रेजों की तरफ से किसने भाग लिया था, मैसूर की तरफ से किसने भाग लिया था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर के बीच प्रथम आंग्ल-मैसूर युद्ध हुआ था, जहां मैसूर के सुल्तान हैदर अली थे और बंगाल के जो गवर्नर थे वो है लॉर्ड वेरेस थे। और इनके बीच एक संधि हुई थी, Madras की संधि। ये इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है प्रथम आंग्ल-मैसूर युद्ध में किसकी संधि हुई थी, तो Madras की संधि हुई थी, ठीक है, सत्रह सौ उनहत्तर में। हैदर दक्षिण भारत का प्रथम शासक था जो अंग्रेजों से पराजित नहीं हुआ था। वहीं बात करूं मैं द्वितीय आंग्ल-मैसूर युद्ध की, तो सत्रह सौ अस्सी से चौरासी के बीच ये युद्ध लड़ा गया और हैदर अली और उनके पुत्र टीपू सुल्तान इसमें इस युद्ध में शामिल थे। और बंगाल के जो गवर्नर थे वो वारेन हेस्टिंग थे, उनकी देखरेख में ये युद्ध लड़ा गया था। बात करूं मैं कौन सी संधि हुई थी दोनों के बीचों में, वो हुई थी मंगलौर की संधि सत्रह सौ चौरासी में। इसमें हैदर की मृत्यु के बाद टीपू के नेतृत्व में युद्ध चला था। हैदर अली की मृत्यु हो गई थी द्वितीय आंग्ल-मैसूर युद्ध में और टीपू सुल्तान ने युद्ध की कमान संभाल ली थी। बात करें तृतीय आंग्ल-मैसूर युद्ध की, तो जो कि टीपू सुल्तान की देखरेख में लड़ा गया, सत्रह सौ नब्बे से बानवे के बीच हुआ था। और वहीं बंगाल के जो गवर्नर थे वो लॉर्ड कॉर्नवालिस थे और इनके बीच एक संधि हुई थी, Srirangapatnam की संधि। कब हुई थी? सत्रह सौ बानवे में। उससे ये युद्ध टल गया था और इसमें क्या हुआ था, टीपू का आधा राज्य हाथ से निकल गया था। चतुर्थ आंग्ल-मैसूर युद्ध की मैं बात करूं तो टीपू सुल्तान की देखरेख में लड़ा गया। वहीं बंगाल के जो गवर्नर थे वो थे लॉर्ड वेलेजली। इसमें मैसूर ने सहायक संधि स्वीकार की, क्योंकि मैसूर एक तरह से अपना साम्राज्य हार चुका था टीपू सुल्तान, और वहीं टीपू सुल्तान की इसी युद्ध की वजह से मौत भी हो गई थी। इसमें मैसूर में वाडियार वंश की स्थापना हुई। अंग्रेजों ने वाडियार वंश के शासक कृष्ण से सहायक संधि किया था। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने बताया प्रथम आंग्ल-मैसूर युद्ध आपको स्पष्ट शब्दों में मैसूर के सुल्तान कौन थे, बंगाल के गवर्नर कौन थे और संधि किस किस के बीच हुई थी। तो जैसे मैं बात करूं प्रथम आंग्ल-मैसूर की, जो कि Madras की संधि से समाप्त हुआ था। वहीं द्वितीय आंग्ल-मैसूर युद्ध मंगलौर की संधि से विराम हुआ, तो युद्ध में विराम लगा था। वहीं तृतीय आंग्ल-मैसूर युद्ध में Srirangapatnam की संधि हुई थी और चतुर्थ में क्या हुआ था, मैसूर ने सहायक संधि स्वीकार की थी। इसमें से क्वेश्चन बनते हैं। और फ्रेंड जो बंगाल के गवर्नर थे ये भी पूछे जाते हैं कि तृतीय आंग्ल-मैसूर युद्ध में कौन बंगाल के गवर्नर थे। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो वाकई अच्छी थी तो फ्रेंड वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ के साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चलिए मिलता हूँ मैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।